नमस्कार। ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मुरमुरा की चिक्की और उसी के साथ लड्डू। एक ही वीडियो में मैं आपको दो चीज़ें बनाना सिखाऊँगी और ये इतनी आसान है ना बनाना, और साथ ही साथ ये हेल्दी भी है क्योंकि इसमें मैंने चीनी का नहीं गुड़ का इस्तेमाल किया है। जब भी कुछ मीठा खाना हो और जल्दी से भी बनाना हो ना तो ये आप बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पर ले ली है मुरमुरा। तो ये मैंने 200 ग्राम जितने लिए हैं, आप देख सकते हैं। अब मैंने गैस को ऑन कर लिया है, इसके ऊपर मैंने कढ़ाई रख दी और इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच, एक छोटी चम्मच घी और 200 ग्राम ही मैंने गुड़ लिया है। गुड़ को मैंने डाल दिया है। अच्छे से इसे हम इस तरह से करते जाएँगे और ये पिघल जाए तब तक इसे हमें पकाना है। दूसरी साइड मैंने गैस को ऑन कर लिया, इसके ऊपर मैंने एक बड़ी सी कढ़ाई रख दी है और इसमें हम मुरमुरा डाल देंगे और मुरमुरा को भी हम दूसरी साइड भूनते जाएँगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मुरमुरा भूनने से क्या होगा, थोड़े से क्रंची हो जाएँगे और बहुत और स्वाद आएगा। तो वो भी भुन रहे हैं, उसे हमें धीमी आंच पर भूनना है। और देखिए गुड़ भी हमारा जो है वो पिघलता जा रहा है, साथ ही साथ दोनों काम होते जाएँगे आपके। तो देखिए मुरमुरा को आपको दो से तीन मिनट तक ही भूनना है, वो भी धीमी आंच पर। तो हमारे मुरमुरा भुनकर तैयार है। तो इसे हम इस तरह से एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये ज़रूर कीजिएगा, मुरमुरा थोड़े से क्रंची हो जाएँगे ना तो और भी बढ़िया स्वाद आएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं गुड़ जो है हमारा पिघलना शुरू हो गया है। आपको सिर्फ ये चिक्की और लड्डू में ध्यान ये रखना है कि जितने आप मुरमुरा लेते हैं ना उतने ही आप गुड़ लें, दोनों की जो मात्रा है वो एक जितनी ही आपको रखनी है। देखिए गुड़ पिघल गया है हमारा और अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ इलायची का पाउडर। इससे बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है, पर अगर आपको नहीं डालना है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने इलायची का पाउडर डालने के बाद अच्छे से मिला लिया है। अब भुने हुए मुरमुरा हम एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़े-थोड़े करके डालेंगे और अच्छे से मिलाते जाएँगे। थोड़े-थोड़े करके डालने में क्या होगा, हमारे जो ये मुरमुरा है ना उसके अंदर अच्छे से गुड़ मिल जाएगा। तो देखिए थोड़े-थोड़े करके डालिएगा और सारे मुरमुरा डल जाए ना तो अच्छे से मिलाते हुए इसे हम एक से दो मिनट तक और इसी तरह से मिलाते रहेंगे। और मिलाने के बाद अब हम गैस को बंद कर लेंगे। यहाँ पर प्लेटफॉर्म पे मैं थोड़ा सा घी लगा रही हूँ और इसमें से आधा जो हिस्सा है ना वो हम प्लेटफॉर्म पे निकाल लेंगे। तो देखिए आधा मैंने निकाल लिया और आधा कढ़ाई में ही है। अब हमें क्या करना है, हाथों पे हल्का सा पानी लगा लेना है। तो देखिए हल्का सा, ज़्यादा नहीं लगाइएगा। और अच्छे से अब इन सबको हम कर लेंगे, जोड़ लेंगे पूरा। और बेलन पर मैंने थोड़ा सा घी लगा लिया है और इस तरह से इसको हम बेलते जाएँगे, जोड़ते भी जाना है और बेलते भी जाना है। पानी इसलिए लगाए क्या ताकि आपके जो हाथ है ना ये काफ़ी गर्म है तो आपके हाथ जले ना, तो बिल्कुल हल्का पानी लगाकर इसे जोड़ लेना है। उसके बाद देखिए इस तरह से अच्छे से ये बेल जाता है, बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होती है। अब इसे हम ऐसे ही ठंडा होने देंगे, उसके बाद इसके हम पीसेस करेंगे। तो इसे साइड में रख देंगे। हमारी ये चिक्की का जो था वो तैयार है। अब हम लड्डू बनाएँगे। तो बचा हुआ जो हाफ़ पोर्शन था ना कढ़ाई में से मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। फिर से हाथों में मैंने थोड़ा पानी लगा लिया है और इस तरह से लड्डू बांधना हम शुरू करेंगे। इस बात का ध्यान रखिएगा, जो मिश्रण है अभी काफ़ी गर्म है तो जैसे ही आपका एक लड्डू बन जाए तो एक बार फिर से पानी लगाइएगा और फिर से लड्डू बनाइएगा, क्योंकि ये मिश्रण काफ़ी गर्म है तो आप, आपके हाथों को भी डैमेज ना हो, आपके हाथों को लगे ना, इसलिए ऐसे ही कीजिएगा। लड्डू की साइज़ आपके ऊपर है, आप छोटी बड़ी कर सकते हैं। तो हमारे लड्डू तो तैयार हो गए और ये चिक्की वाला जो था ना, देखिए अच्छे से ये ठंडा हो गया। और जैसे ही ठंडा होगा ना तो थोड़ा सा आप नाइफ़ लगाएँगे ना तो ये आसानी से इस तरह से निकल जाएगा। अब इसके हम इस तरह से पीसेस कट कर लेंगे। देखिए कितने बढ़िया हो रहे हैं। तो पीसेस आपके ऊपर है, आप छोटे बड़े जैसे आपको पसंद हो ना आप कर सकते हैं। मैंने देखिए मीडियम साइज़ की चिक्की बनाई है ताकि देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं। इसी तरह से हम कट करते जाएँगे और इसके जो साइड्स है ना उसे हम निकाल लेंगे। अब उसे ऐसे ही खा लीजिएगा। तो लीजिए तैयार है एकदम मज़ेदार वाले मुरमुरा के चिक्की और लड्डू। इसे ज़रूर ट्राई कीजिए आप। और आपने देखा है कि कितने आसान है, तो जब भी कुछ मीठा खाने का मन करे तो इसे ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you for watching.